ये देखिए व्यूअर्स, हम हैं sandy candy. आज हमारे सब दीदी लोग, भैया लोग, आंटी लोग सब घूमने जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? यहाँ चंडाक नाम की एक जगह है, उससे एक किलोमीटर आगे mosta Maanu मंदिर है। वहाँ मंदिर में मेला लगा हुआ है। ये mosta Maanu जो मंदिर है, ये mosta devta का मंदिर है। आ, ऐसी मान्यता है कि mosta devta यहाँ एक बार लोगों की रक्षा करने के लिए स्वयं नेपाल से आए थे, आए थे, तब से यहाँ पर इनकी स्थापना की गई। जब भी गांव वालों पे अकाल, भुखमरी, सूखा इस तरह की कोई परेशानी आती है तो mosta devta स्वयं प्रकट होकर उनकी रक्षा करते हैं। वैसे यहाँ ऋषि पूर्णिमा के दिन मेला लगता है, तो आज ऋषि पूर्णिमा है, इसी स-, इसी कारण सभी लोग mosta devta का आशीर्वाद लेने जा रहे हैं। देखो कितनी भीड़ लगी हुई है, हम भी जा रहे हैं, दीदी जाएगी आशीर्वाद लेने और हम लोग गाड़ी में बैठे रहेंगे। ये देखिए व्यू भी बहुत अच्छा है यहाँ पे। ये पूरा जो जंगल है देवदार के वृक्षों से घिरा हुआ है। दीदी बता रही थी ये जो देवदार के वृक्ष होते हैं 40 से 50 मीटर लंबे होते हैं। देखिए कितने लंबे हैं और काफी चौड़े चौड़े से होके ऊपर ऊपर सकरे होते जाते हैं। और कश्मीर में भी ये पाए जाते हैं, हिमाचल में भी पाए जाते हैं और उत्तराखंड में भी पाए जाते हैं। और हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो अल्मोड़ा अभिलेख में देवदार के वृक्षों का उल्लेख मिलता है। वैसे देवदार की लकड़ी जो है हवन के काम आती है और मेडिसिनल पर्पस के लिए भी ये काफी काम आती है। और इसका जो ऑयल है वो स्किन प्रॉब्लम के लिए भी काम आता है। देखिए है ना सुंदर, काफी देखिए हाइट देखिए काफी ऊंची आपको दिखाई दे रही होगी, बहुत हाइट इनकी होती है। हवन के काम भी ये लकड़ी आती है और धूप वगैरह बनाने के काम में भी ये लकड़ी आती है। ये पहुंच गए हम मंदिर। ये देखिए ये यहाँ का गेट है। देखिए कितनी भीड़ हुई है mosta devta का आशीर्वाद लेने के लिए। यहाँ लोग कहीं बहुत दूर दूर से आते हैं। ये देखिए यहीं पे अभी देवदागण आएंगे और डोला उनका यहीं पे घूमेगा, इसलिए सभी।